फूल जो दिखने में सुन्दर होते ही हैं जो हर किसी के मन को मुह लेता है फूलों से क्या क्या किया जाता है और किस प्रकार हमारे लिए ये यूस्फूल होते हैं ये हम सभी जानते हैं ये हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो हर ओकेजर में यूज होता है परन्तु आज हम जानेंगे फूल के कुछ ऐसे रोचक तथ है जो कम ही हमें पता होता है दुनिया भर में चार हजार से अधिक फूलों की परजातियां पाई जाती हैं परन्तु इन में से ऐसे कई परजातियां हैं जीने खोजा नहीं जा सकता दुनिया का सबसे छोटा फूल गलोबोसा या एशियन वाटर मील है यह मात्र चावल के दाने के बराबर छोटा होता है चंद्रमा फूल भी एक प्रकार की फूलों की परजाती है जो रात में खिलते हैं और दिन में बंद हो जाते हैं दुनिया में सबसे बड़ी फूलों की निलामी नेजर लैंड में अल्समर में होती है वहाँ एक दिन में 20 मिलियन फूलों की निलामी होती है मेक्सिको में चमकादर की ऐसी परजाती पाई जाती है जो केवल कैक्टस के फूलों का प्रागन करती है सफेड फूलों से रंगीन फूलों की तुलना में अधिक तेज गंध होती है आर्किट के लगभग 4000 परजातियां होती है लेकिन 1500 अकेले कोलंबिया में ही होती है आर्किट कोलंबिया का नैशनल फ्लावर है आर्किट नामक पॉधे को बढ़ा करने के लिए मिट्टी की आवेशक्ता नहीं होती है उन्हें हवा से भी पोशक्तत मिल जाते है लिली दिखने में जितनी सुन्दर होते हैं हैं बिल्लियों के लिए उतने ही विशाले होते हैं बौधों के लिए कमल का फूल पवित्र माना जाता है उनका मानना है कमल का फूल शरीर मन आत्मा की पवित्रता का पर तीख है ब्रोकोली फूल गोवी आर्टिशोग सबजी के रूप में जाने चाते हैं परंतु वास्त में यह सभी फूल हैं केसर दुनिया में मिलने वाले सबसे महंगे मसालों में से एक है यह एक प्रकार के क्रोकस फूल से प्राफ्थ होता है सत्रवी शताबडी में ट्यूलिप के फूलों की कीमत सोने से भी ज़्यादा कीमती था गेंडे का फूल अफ्रीका और एशिया महादीप में इसकी व्यापक रूप से खेती होती है गेंडे के फूल का मूल स्थान मैक्सिको देश माना जाता है इसकी दुनिया भर में 50 परचातियां होती है तो आज हमने जाना फूलों के बारे में कुछ ऐसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट जो शायद हमें कम ही पता रहता है तो आपका इस बारे में क्या मानना है और आपको यह वीडियो कैसे लगा और अगर आपको यह वीडियो जरा भी पसंद आए तो लाइक, शियर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा थैंक्यू वेरी मच